ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं PoliTalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।
इस समय PoliTalks न्यूज़ चैनल की टीम Jodhpur आई हुई है और Jodhpur में हमारे साथ में है Jodhpur से ही भाजपा के प्रत्याशी Gajendra Singh Shekhawat. तो अभी हम उनसे बात करते हैं इनके सियासी हलकों के लिए, सियासी चुनाव के लिए। आज यहाँ पे प्रधानमंत्री मोदी की भी एक बड़ी रैली हुई है, तो हमारे साथ खुद Gajendra Singh जी मौजूद हैं। तो आज की रैली को लेकर के आपके मन में क्या है और किस तरीके से आप इसको मतलब देखते हैं?
सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ PoliTalks चैनल को कि उन्होंने रैली के बारे में जो निश्चित रूप से एक ऐतिहासिक चुनावी सभा Jodhpur में हुई थी, उसके बारे में मेरी प्रतिक्रिया जानने की प्रयास किया है। मैं आपके दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि Jodhpur में एक अभूतपूर्व और ऐतिहासिक मौका था और जिस तरह का चार्ज और उत्साह कार्यकर्ताओं में, उस रैली में आए लोगों में था, माननीय प्रधानमंत्री जी को भी तीन बार ये कहना पड़ा कि आप जो है अगर थोड़ा शांत हो तो मैं अपना भाषण देना शुरू करूं, इससे आगे बोलना शुरू करूं। निश्चित रूप से ये इस बात को उद्घाटित करता है, इस बात को दर्शाता है कि देश के युवाओं ने और देश के अधिकांश अधिसंख्य मतदाताओं ने इस बात का मानस बना लिया है और ये तय कर लिया है, ये संकल्प कर लिया है कि हम माननीय मोदी जी को पुनः प्रधानमंत्री बनाकर ही विश्राम करेंगे।
अच्छा सर, एक चीज़ और आज सामने आई है कि उसमें कि कृषि को लेकर के, किसानों को लेकर के जो कर्ज माफ़ी की बात हुई थी, उस कर्ज माफ़ी को लेकर प्रधानमंत्री जी ने भी बोला और आपने भी बोला, तो इसको लेकर के आपका क्या विचार?
देखिए, Rajasthan के छप्पन लाख किसानों और Rajasthan के छत्तीस लाख शिक्षित युवा बेरोजगारों के साथ में ये इस देश, इस प्रदेश के इतिहास का आज़ादी के बाद में सबसे बड़ा धोखा है। Rajasthan के किसानों ने, मैंने गांव-गांव में घूम घूम करके उनका स्पंदन देखा है, ज़बरदस्त प्रतिक्रिया है और इस धोखेबाज पार्टी और सरकार दोनों को समूचे रूप से अस्वीकार करने का मानस जनता ने, किसानों ने और युवाओं ने बनाया हुआ है।
सर, पहले आपकी जो सामना था चुनाव में वो था एक राज परिवार से, इस बार है एक सियासी परिवार से, तो आप इसको पहले के चुनाव को और इस चुनाव को किस तरीके से देख रहे हैं?
देखिए, पिछली बार भी चुनाव एक राज परिवार से था और ये लोकतंत्र के राज परिवार से फिर मुकाबला है और लोकतंत्र के राज परिवार के इस मुकाबले में मैं देख रहा हूँ कि जिस तरह से सत्ता, शासन और प्रशासन का दुरुपयोग किया जा रहा है, जिस तरह से गांव गली में वो जो है वो मंत्री से लेकर के संतरी से लेकर के सरकारी अधिकारी घूम रहे हैं, चार चार ओएसडी मुख्यमंत्री के अनधिकृत रूप से यहाँ बैठ करके सारी कार्रवाई कर रहे हैं, जिस तरह से सरकारी अधिकारियों को जबरन छुट्टी दे करके यहाँ पे वह मैनेज करके यहाँ पे वोटों की गणित को बिठाने के लिए जातिशय वोट भेजा जा रहा है, ये निश्चित रूप से तो है निंदनीय भी है, लोकतंत्र में अस्वीकार्य भी है। और इसके साथ साथ में जिस तरह से प्रशासन का दुरुपयोग किया जा रहा है, कार्यकर्ताओं के ऊपर झूठे मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं, झूठे झूठे मुकदमों में कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किया जा रहा है, ज़बरदस्ती कार्यकर्ताओं को बिना किसी आपराधिक रिकॉर्ड कर के बुला बुला करके पुलिस का भय दिखा करके पाबंद किया जा रहा है, कार्यकर्ताओं के घर से सशस्त्र पुलिस जा करके झंडे उतार रही है, गाड़ियां सीज कर रहे हैं। आज माननीय मोदी जी की रैली में भी कम से कम पाँच हज़ार लोगों को जो है विभिन्न रास्तों पर रोक करके और रैली को कमज़ोर करने का प्रयास किया गया। लेकिन इन सारे इरादों में जनता के इस जो का जो सुनामी है, जनता के भावना की जो सुनामी है, ये कहीं नहीं ठहर पाएंगे और जनता 29 तारीख को इन सब जितना भी दुराचार कर रहे हैं, इस सब का भी गिन गिन करके बदला वोट के माध्यम से लेगी।
सर, आपको ये नहीं लगता कि जिस की मुख्यमंत्री है जो खुद गृह मंत्री भी है और जो इस चुनाव में इस तरीके से वे फंसे हुए हैं कि प्रदेश की कानून व्यवस्था के ऊपर उनका अभी तक कोई विशेष जो एक पकड़ दिखाई देनी चाहिए थी वो नहीं दिखाई दे रही कानून की, प्रदेश की कानून व्यवस्था के लिए आपके बारे में?
Rajasthan दुर्भाग्य से पिछले तीन महीने में अपराधियों के हौसले बढ़े हैं और अपराधियों की शरणगाह बन गया है। Rajasthan में 2018 के साल में कुल मिलाकर के 117 मर्डर के मुकदमे दर्ज हुए थे और अभी इन तीन महीनों में 118 मुकदमे दर्ज हो चुके हैं। हत्या के प्रयास के पिछले एक साल में पूरे साल भर में जितने मुकदमे हुए थे उससे लगभग सवा गुने मुकदमे एक जो है इस पिछले तीन महीने में दर्ज हो चुके हैं। Rajasthan में छोटी-छोटी बच्चियों के साथ में एक साल, डेढ़ साल, दो साल, छः साल, आठ साल लोग की बच्चियों के साथ में बलात्कार हो रहा है। Rajasthan में एसपी के ऊपर गोली चलाई जा रही है, महिला कांस्टेबल भी सुरक्षित नहीं है, उनकी चेन खींची जा रही है, महिला Congress के कार्यकर्ता तक सुरक्षित नहीं है, उनकी चेनें लूटी जा रही है, डोलियां लूटी जा रही है। मुझे लगता है ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति और ऐसी अराजकता की स्थिति Rajasthan ने कभी नहीं देखी थी। और जिस तरह से इन सब के होते हुए भी Jodhpur में शिक्षिकाओं के ऊपर तेजाब फेंका जा रहा है और इन सब दुर्घटनाओं के ऐसे होते हुए भी मुख्यमंत्री मौन है और बैठ करके केवल और केवल अपने पुत्र मोह में धृतराष्ट्र बन के अपने पुत्र को सांसद बनाने की जुगत में काम कर रहे हैं।
धन्यवाद सर। ये थे Gajendra Singh जी। बात निकली है तो दूर तक जाएगी। सियासी हलकों में इस हार जीत का परिणाम का बहुत बड़ा असर देखने को मिलेगा। कैमरामैन लक्ष्मण डाबी के साथ दीपेंद्र सिंह, PoliTalks news, Jodhpur.
Talks news network और आप देख रहे हैं PoliTalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।